नमस्कार, आप देख रहे हैं Janbhawna Times, आपके साथ मैं हूं अंकिता। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की लोकसभा से सदस्यता छीनने के बाद भी उन पर हमले का सिलसिला जारी है। गाहे बगाहे राहुल गांधी पर रोज हमले हो रहे हैं। बीजेपी ने उनके लंदन वाले बयान पर लगातार उनकी घेराबंदी कर रखी है। मंगलवार की सुबह केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री smriti irani ने राहुल गांधी को निशाने पर ले लिया। smriti irani ने पश्चिम बंगाल के हुबली में बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि बिना नाम लिए राहुल पर हमला करते हुए वो बोली कि वो विदेशी धरती पर देश कह रहे हैं कि आओ और हमारी मातृभूमि पर हस्तक्षेप करो, जो कि पूरी तरह से गलत है। केंद्रीय मंत्री smriti irani ने कहा कि राहुल गांधी ने पीएम मोदी का अपमान करते करते ओबीसी समाज का अपमान वो कर रहे हैं, जबकि पीएम ने हमेशा कहा है कि आप मेरा चाहे जितना अपमान करना करिए, लेकिन देश का अपमान मत करिए। smriti irani ने कहा कि अपनी राजनीतिक बौखलाहट में राहुल गांधी का मोदी जी के प्रति विष देश के अपमान में परिवर्तित हो चुका है। स्मृति ने कहा कि मोदी की इमेज पर प्रहार करने के लिए उन्होंने विदेश में झूठ बोला, देश में झूठ बोला, संसद में झूठ बोला। ये वो व्यक्ति है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने माफी मांगते हैं और आज ढोंग करते हैं डरपोक ना होने का। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि राहुल गांधी का टारगेट केवल मोदी है, जबकि मोदी का टारगेट सिर्फ और सिर्फ देश का विकास है। राहुल गांधी ने 4 मई 2019 में एक इंटरव्यू में कहा था कि वो पीएम मोदी की छवि पर हमले करते रहेंगे, लेकिन नरेंद्र मोदी के लिए वो जनता का प्रेम कम नहीं कर सके। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि राहुल गांधी के जीवन का एक ही लक्ष्य है, केवल नरेंद्र मोदी की छवि को तार तार करना। ना तो उनको लोकतंत्र से कोई लेना देना है और ना ही ओबीसी समुदाय के प्रति वो कोई सम्मान रखते हैं। हाल ही में भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास ने smriti irani को लेकर विवादित बयान दिया था। ईरानी ने इस पर पलटवार करते हुए कहा कि श्रीनिवास का बयान राहुल गांधी के शब्द हैं, सोनिया गांधी के संस्कार हैं। ये पहली बार नहीं है जिस किसी को कांग्रेस में प्रमोशन चाहिए वो ऐसी ही भाषा मुझ पर बोलेगा। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए Janbhawna Times के साथ। नमस्कार।